रोहन सक्सेना आए हैं, इनको जोड़ते हैं। हाँ जी, रोहन सक्सेना बताएँ क्या कहना चाहते हैं? हाँ जी, कौन-सा मुबारक?
ईद मुबारक। हाँ। ईद ईद मुबारक।
अच्छा, अच्छा, आप ईद मना के आ रहे हैं क्या?
नहीं नहीं, देश में मना रहा है, जो जो सुन रहा है मुसलमान भाई बंधु उसको मुबारक है।
अच्छा, अच्छा। यहाँ पे आप की वो जो पेट फाड़-फाड़ के, चीर-चीर के जो मर्डर कर रहा था, उसका आप बर्थडे मनाना भूल गए, उसका तारीफ़ आप नहीं किए हैं। आज तो आज किसी और का बर्थडे भी है ना?
कौन किसका सर?
आपके किसी का बर्थडे भी तो है।
हाँ, प- पता नहीं सर, अक्षय तृतीया तृतीया के बारे में बात कर रहा है।
नहीं, अक्षय तृतीया की आप बात करेंगे तो अक्षय तृतीया तो भई बौद्धों की जो वो है कैलेंडर है उसके अनुसार काउंट कर रहे हैं। कमाल की बात है आपको ये भी नहीं पता है कि भई बताइए आज किसका बर्थडे है, आपके कौन से देवता का बर्थडे है आज। पूरा भारत उसी का मना रहा है, आप जो है हिंदू से मुस्लिम में लगे हुए हैं। सब लोग अपना अ, चूल्हा देखते हैं, आप पड़ोसी का ही चूल्हा देखने में लगे हुए हैं।
अच्छा, आज परशुराम जयंती है, अच्छा है।
नहीं, आपको पता ही नहीं है क्या आपको?
नहीं सर, मुझे पता ही नहीं था।
अच्छा, आपको अपने घर के चूल्हे का नहीं पता है, पड़ोसी का चूल्हा जल रहा है, उसमें क्या पक रहा है, वो ज़रूर पता है आपको। आप तो हद ही कर देते हैं।
नहीं सर, वो- हाँ, इधर क्या लिख रहा है सर, ये पहले ये बुक का नाम थोड़ा, please understand the name of the book, what is life. जब वो लाइफ को एड्रेस कर रहा है, लाइफ का मीनिंग का खोज रहा है, वो उपनिषद के तक आ गया है, वो बोल रहा है।
ए 1 मिनट 1 मिनट रुके, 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 शेयर कर लेने दीजिए। उपनिषद तक पहुँच गया है, आप पूरा थोड़े यहाँ पे दिखा रहे हैं, आप चेरी पिकिंग एक पॉइंट दिखा रहे हैं ना, वो कहाँ-कहाँ तक पहुँचा है, वो सब हम दिखा देंगे अभी, रुक जाएँ ज ज़रा-सा।
हाँ
चलें, अब बताएँ तो इसमें कहाँ पे क्या लिखा हुआ है?
हाँ हाँ, थोड़ा नीचे आइए सर, नीचे आइए।
हुँ, हुँ।
हाँ सर, इधर देखिए सर, इन इटसेल्फ इधर क्या लिख रहा है थोड़ा देखिए sir.
हुँ।
The insight is not new, the earliest records to my knowledge date back some 2500 years or more.
hmm. hmm.
From the early great Upanishads, the recognition Atman equal to Brahman.
hmm, hmm. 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 Hmm.
देखिए सर, द पर्सनल सेल्फ, जो वो, वो आत्मन को क्या ट्रांसलेट कर रहा है, सेल्फ।
हुँ।
जो आप में सेल्फ है, मेरा में सेल्फ है, और आपका वो कमेंट सेक्शन में लोग है उसका सेल्फ है, ये सब एक ही है, वही है कॉन्शियसनेस, यही कॉन
हुँ। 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 नहीं, नहीं, 1 मिनट 1 मिनट 1 मिनट 1 मिनट, ज़रा रुके, रुके, रुके। ये कह रहा है आत्मन इक्वल ब्राह्मण, कह रहा है ना?
हाँ हाँ सर, हाँ sir,
Upanishad the recognition Atman equal Brahman. अब ये मुझे बताइए कि आत्मन और ब्राह्मण क्या है यहाँ पे?
हाँ
ये ब्राह्मण क्या है? आ आत्मन क्या है? ये ज़रा बताइए तो मुझे।
आत्म आत्मन वही है सर, कॉन्शियसनेस जो इंसान में है।
हुँ। अरे भाई साहब, आत्मन कॉन्शसनेस यहाँ कॉन्शसनेस आत्मा की बात नहीं हो रही है, सोल की बात नहीं हो रही है। ये ब्राह्मण अ, अच्छा ब्राह्मण क्या है यहाँ पे?
नहीं नहीं, थोड़ा
ये बताइए ज़रा मुझे।
हाँ सर, वही सर,
ब्राह्मण आत्मा है, कॉन्शसनेस है, ब्राह्मण कॉन्शसनेस होता है।
अरे जब आप आप ये बताइए आपको इंग्लिश नहीं आती है या यहाँ पे जानबूझ के आप आते हैं गड़बड़झाला खेलने के लिए?
वही सर जो आप नहीं नहीं थोड़ा सुन लीजिए सर।
नहीं, मैं सुनूँगा ना, मैं सुन ही तो रहा हूँ, आपकी उस समय से सुन रहा हूँ।
आत्मन
आप ये मुझे बताइए कि आप यहाँ पे क्या दिखाना चाहते हैं? ये लिख रहा है आत्मन इक्वल ब्राह्मण, अगर ब्राह्मण कोई जाति है अगर कोई ब्राह्मण जाति है नहीं 1 मिनट रुकिए भाई साहब, अरे रुकिए भाई साहब।
नहीं नहीं सर वो ये ब्राह्मण नहीं नहीं सर आप गलत जा रहा है सर, गलत जा रहा है।
नहीं क्या है तो बता तो बताइए ना मुझे ब्राह्मण क्या है? बताइए मुझे ब्राह्मण क्या है?
ये ब्राह्मण ब्राह्मण जाति के बारे में नहीं बात कर रहा है, ये ब्राह्मण इसको वही बोल, बोल रहा हूँ, जब वही है, ये फिलोसॉफिकल लैंग्वेज है, जब हाँ
हुँ। अ अ, तो क्या है ब्राह्मण क्या है? हुँ, बताइए तो क्या है ब्राह्मण? हुँ। अच्छा, मतलब आपके फिलॉसफी में जो ब्राह्मण शब्द आता है, वो ब्राह्मण नहीं होता है, आज का जो ब्राह्मण है वो नहीं होता है।
ये ब्राह्मण जो आदमी आदमी ब्राह्मण कब
हाँ, हाँ, मैं पूछ रहा हूँ आपके उपनिषद में जहाँ-जहाँ ब्राह्मण आया है, वो आपके जाति वाला ब्राह्मण नहीं है।
हाँ।
आप यही कहना चाहते हैं ना?
हाँ हाँ वही सही बात है सर।
अच्छा, ये वर्ण व्यवस्था में ब्राह्मण कौन होता है?
वर्ण व्यव जो ये आत्मन इक्वल टू ब्रह्मन जो रियलाइजेशन होता है, जो आदमी को ये रियलाइजेशन होता है वो, वो ब्राह्मण होता है।
हुँ। हुँ। हुँ।
ये कैस्ट ब्राह्मण ये थोड़ी ब्राह्मण होता है।
ब्राह्मण शब्द का प्रयोग उपनिषद में किस टर्म में किया गया है? ज़रा ये बताइए तो मुझे।
हाँ सर, मैं वही बता रहा हूँ, जब कॉन्शियसनेस आपके अंदर है, मेरे में अंदर, जब आपके अंदर इंडिविजुअल कॉन्शियसनेस को रेफर कर रहा है, उसको आत्मा बोलता है।
हुँ। हुँ। हुँ।
जब वही आत्मा
अरे भाई साहब यहाँ पे ब्राह्मण लिखा हुआ है, क्यों झूठा आप गाना गा रहे हैं? यहाँ साफ-साफ लिखा हुआ है, यहाँ पे लिखा हुआ है आत्मन इक्वल ब्राह्मण लिखा हुआ है।
ब्राह्मण
भाई साहब आत्मन इक्वल 1 मिनट रुकें, आत्मन इक्वल ब्राह्मण लिखा हुआ है।
sir please
ये ब्राह्मण की बात कर रहा है, ब्राह्मण मतलब क्या होता है? अगर ब्राह्मण का मतलब आप ज्ञान बोल रहे हो, तो वो ज्ञान की बात कर रहा है, आत्मन की, आपके सोल की बात नहीं हो रही है भाई साहब।
no sir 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 sir
अरे Schrödinger इतना बेवकूफ नहीं है कि आपकी आप जो गाना यहाँ पे बताना चाह रहे हैं वो बात कर रहा है।
sir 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 sir
आप अभी रुके पहले रुके पहले, आप अभी यहाँ पे सोल की बात बता रहे थे कि आपका Schrödinger जो है आत्मा की बात कर रहा है। यहाँ पे वो कहाँ पे आत्मा की बात कर रहा है जो मरती ही नहीं है? क्या लिख रहा है? तनी पूरा क्लियर समझा दीजिए तो पब्लिक को, समझा दीजिए।
अच्छा सर
मैं सुनूँगा, सुनूँगा अच्छे से। एक-एक अनुवाद करके आप बताइए मुझे, क्या-क्या लिखा हुआ है क्लियरली।
सर ब्राह्मण वो पद का गूगल सर्च कर दीजिए सर, आप क्या कर रहा है।
हुँ। नहीं, नहीं, मैं नहीं करूँगा मैं नहीं करूँगा, आप ही समझाइए यहाँ पे, समझाइए सबको समझाइए, क्या कहना चाहते हैं?
हाँ, in in Hinduism Brahman connotes the highest universal principle. ये नहीं बोल रहा है आदमी या कैस्ट, ये बोल रहा है Brahman connotes the highest universal principle, the ultimate reality in the universe.
In major schools of Hindu philosophy, it is the immaterial, efficient, formal and final cause of all that exists. इस ये किसी कैस्ट का आदमी का नहीं रेफर कर रहा है।
अरे काहे आप गोल मार रहे हैं?
हाँ।
तनी आगे बढ़ के ही पूरा इतना हाइलाइटेड किया हूँ, थोड़ा समझाइए ना पब्लिक को क्या कह रहा है ये। पूरा क्यों नहीं बता रहे हैं?
मैं वही बता रहा हूँ सर फॉर एग्जांपल
हाँ, बताइए, बताइए ज़रा, पूरा बताइए तो ज़रा, क्या बता रहा है ये? ये आगे थोड़ा-सा पढ़िए ना, उसे आगे पढ़िए ना आप, क्यों वहाँ पे रुके? पूरा खुल के बताइए ना।
हाँ सर।
हुँ, हुँ।
वो क्रिश्चियन टर्मिनोलॉजी के बारे में बता रहा है। जब क्रिश्चियन हाँ क्रिश्चियन क्रिश्चियन आदमी जब जीसस
अच्छा। हुँ। कहाँ कहीं लिखा हुआ है क्या यहाँ पे कि क्रिश्चियन के बारे में बता रहा है ये?
हाँ इन क्रिश्चियन टर्मिनोलॉजी वही फर्स्ट लाइन में लिखा हुआ है ना सर।
क 1 मिनट 1 मिनट, कहाँ कहाँ फर्स्ट लाइन में लिखा हुआ है?
नहीं जो आ, मैं इधर पेज के ये पैरा के पहले
अरे भाई साहब यहाँ पे ऊपर लिखा है, वो ऊपर लिखा है, नीचे लिखा है in itself the insight it now not new. आप हमेशा दो अलग-अलग टर्म को क्यों जोड़ देते हैं?
हाँ।
वो जो क्रिश्चियन टर्मिनोलॉजी है उसका पैरा खत्म हो चुका है, वो बहुत पहले खत्म हो चुका है भाई साहब। यहाँ पे जो आपकी बात चल रही है उसकी बात चल रही है, यहाँ क्रिश्चियन की बात नहीं चल रही है।
हाँ।
आप पढ़िए ना पूरा पूरा इसका अर्थ बताइए ना आप क्या लिखा हुआ है।
ठीक है सर। सर इस ये पूरा 87 88 ये दोनों पेज पढ़ लीजिए आप।
नहीं मैं पढ़ नहीं, नहीं आप इतना का ही सबको बता दीजिए क्या लिखा हुआ है।
ये
कहाँ लिखा हुआ है आत्मा के बारे में इसमें? मुझे बस यही दिखा दीजिए। यहाँ एक जगह कहीं आत्मा की बात नहीं हो रही है। भाई साहब यहाँ पे ये बता रहा है का क्या लिखा हुआ है?
सर ये क्या है सर? आत्मन क्या लिखा हुआ है सर?
कहाँ लिखा हुआ है?
इधर
बताइए तो कहाँ आत्मा लिखा हुआ है यहाँ पे?
From the early great Upanishads, the recognition Atman equal to Brahman was an Indian thought considered far from being blasphemous.
hmm. hmm.
माने ये कुछ ब्लास्फेमी नहीं है।
हुँ। हुँ।
ब्लास्फेमी बोले तो अगर इस्लाम में कुछ ब्लास्फेमी करेंगे तो गला काट देते हैं।
हुँ। हुँ।
ये इधर ब्लास्फेमी नहीं है।
हुँ।
क्या ब्लास्फेमी नहीं है?
हुँ।
जब आप एक इंडिविजुअल खुद को अहम ब्रह्मास्मि बोलना ये ब्लास्फेमी नहीं है इंडियन फिलोसफी में।
हुँ। हुँ, हुँ। अरे भाई साहब आप ये बताइए, आप यहाँ पे आए थे आत्मा का प्रूफ करने, आप ब्लास्फेमी की बात करने लगे।
हाँ।
आप मुद्दा छोड़ के क्यों भागते हैं? हमेशा गलत कोट क्यों दिखाते हैं? आप हमेशा आप पहला तो गलत कोट ये किया कि Schrödinger ने आत्मा की बात की है।
गलत नहीं है सर।
अरे भाई साहब उसने अ, कहाँ कहाँ आत्मा की बात की है?
और क्या चीज के बारे में बात कर रहा है सर?
कहाँ इसमें सोल कहाँ लिखा हुआ है?
A T H M A N
अरे भाई साहब कहाँ लिखा हुआ है? ये आत्मन जिसकी बात कर रहा है वो ब्रह्मन से उसका कंपेयर कर रहा है और ब्रैकेट में क्या लिख रहा है? The present self equals the क्या लिखा हुआ है ये? ओमनीप्रेजेंट लिखा हुआ है।
omnipresent.
हाँ, ओमनीप्रेजेंट लिखा हुआ है ना भाई साहब। ये कहाँ सोल की बात कर रहा है? क्यों आपको इंग्लिश नहीं आती है या बेवकूफ बनाने आते हो? पहले ये बताओ या समय खराब करने आते हो?
नहीं नहीं सर, ये आत्मा ये
कहाँ नहीं आप बताओ मुझे कि कहाँ यहाँ पे अ, Schrödinger ने आत्मा की बात की है?
A T H M A N बोले तो क्या है? आत्मन आत्मा।
क कहाँ कहाँ लिखा हुआ है? अरे भाई साहब आत्मन लिखा हुआ है, आत्मा नहीं लिखा हुआ है।
अरे सर अरे सर
आत्मा लिखा था ना, रु- आत्मन अगर आत्मा लिखा होता तो इक्वल टू यहाँ सोल लिखा होता, ब्राह्मण नहीं लिखा होता। यहाँ ब्राह्मण लिख रहा है, इसका मतलब आप समझते हैं क्या इसका मतलब हुआ? ये बोल रहा है आगे आगे उसको ब्रैकेट करके समझाया भी है भाई साहब।
सर
ब्रैकेट में उसने क्या लिखा है, the personal self equals the omnipresent. क्या मतलब हुआ इसका कि व्यक्तिगत आत्म सर्वव्यापी। और क्या आगे लिख रहा है, ऑल कॉम्प्रिहेंडिंग इटर्नल सेल्फ।
यस
क्या मतलब होता है इसका कि भाई साहब ये जो है सर्व समझ के बराबर होता है।
सही बात। हाँ सर।
ये आत्मा की बात, अरे तो कहाँ ये आत्मा की बात कर रहा है बेवकूफों की, जरा आप गाना गा रहे हो उस समय से।
सही बात है सर। आत्म आत्मा आत्मा जो है, आत्मा जो
अरे कहाँ ये, कहाँ ये आत्मा की बात कर रहा है? आपका आत्मा क्या डेफिनेशन पता है क्या होता है? आपका जो आत्मा है, हाँ, आपका जो आत्मा है, नहीं क्या होता है आपका आत्मा?
मैं अभी मैं अभी
यही होता है क्या ये?
कॉन्शियसनेस कॉन्शियसनेस में बता रहा हूँ ना।
कॉन्शियसनेस होता है? नहीं होता है।
हाँ।
कहाँ लिखा है? इसने कहीं लिखा है Schrödinger ने कि कॉन्शियसनेस आत्मा होता है?
अच्छा अच्छा नेक्स्ट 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 पेज जाइए सर, 88 पेज पे जाइए।
नहीं, हाँ, बता, हाँ, मैं जाऊँगा, मैं अभी अभी जाता हूँ।
इस पे क्या लिख रहा है? Allow me further comments.
हम्म।
Consciousness is never experienced in the plural.
एक मिनट, एक मिनट, एक again the mystic of many centuries independent yet in the perfect. हाँ, कहाँ पे आप दिखा रहे हैं जरा बताइए तो मुझे।
Page number 88 sir, next page ही फर्स्ट लाइन पे दिखाइए सर.
हम्म, कहाँ यहाँ पे लिखा हुआ है?
Allow me uh, allow me a few further comments. Consciousness is never experienced in the plural, only in the singular.
hmm.
Even in the pathological cases of split consciousness or double personality, the two persons alternate.
hmm. hmm.
They are never manifest simultaneously.
hmm.
इसका नेक्स्ट पे, नेक्स्ट पैरा में वही लिख रहा है।
हम्म। एक मिनट, यहाँ आपने गाना गा दिया इतना चीज, इसने आत्मा की बात ही नहीं की भाई साहब।
हाँ।
ये बोल रहा है consciousness is never experienced in the plural. ये बोल रहा है कि प्लूरल में नहीं बल्कि सिंगुलर इस्तेमाल किया जाता है। सिंगुलर का मतलब आप समझते हो क्या होता है?
हाँ वही सर।
क्या होता है? क्या होता है? तनी बताओ तो मुझे, सिंगुलर का मतलब क्या होता है?
हाँ हाँ, जो आपके अंदर, जो आपका सिंगल, आपका खुद का सिंगल पर्सन का रेफर करता है उसको सिंगुलर बोलता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
जब जब यूनिवर्सल होता है।
होता है ना, एक सिंगुलर की तरह इस्तेमाल किया जाता है, प्लूरल नहीं होता है। हो गया। आगे यह क्या लिखता है, even in the pathological cases of split consciousness, split की भी बात कर रहा है, और double personality, the two person alternate, they are never manifest simultaneously. ये लिख रहा है ना कि यहाँ पे भी जब डबल पर्सनालिटी की बात आती है, यहाँ पे भी जो बातें आती है, तो ये कॉन्शियसनेस के टर्म में बात कर रहा है भाई साहब।
हाँ सर।
अब ये बताओ कि डबल, जब डबल पर्सनालिटी आ जाती है, अगर आपका आत्मा होता तो ये कैसे फिर डबल पर्सनालिटी कैसे आ जाती है अगर वही उसको हैंडल कर रहा होता तो?
हाँ वही कॉन्शियस,
बताओ तो जरा मुझे।
हाँ वही वही नेक्स्ट
हाँ बताओ तो, वही वही बताओ ना मुझे, ये डबल पर्सनालिटी जो आ जाती है उसमें कैसे ये चीजें आ जाती हैं?
नेक्स्ट पैरा में,
अगर आत्मा होता तो डबल पर्सनालिटी कैसे आ जाती है?
नेक्स्ट नेक्स्ट पैरा में Schrödinger ने खुद एक्सप्लेन कर रहा है how the how
हम्म। कहाँ कहाँ कर रहा है? अरे भाई साहब ये ये कॉन्शियसनेस की बात कर रहा है।
how does हाँ, consciousness
आपके आत्मा की नहीं बात कर रहा है।
how does the idea
आपके आप आत्मा के नाम पर क्यों आए यहाँ पे? आप या तो सीधे कहते हैं कि भाई मैं यहाँ पे आया हूँ कॉन्शियसनेस की बात करने के लिए। आप झूठ-मूठ का आत्मा का रोना क्यों रोए कि आत्मा की आप बात करने आ रहे हैं? Schrödinger का आपने किताब यहाँ खुलवाया आत्मा के नाम पे और आ, मैंने पूछा कि क्या उसने कहीं पे भी कहा है कि जो सोल होता है वही कॉन्शियसनेस होता है?
क्योंकि
आपने कहा हाँ कहा है, और दिखाने के लिए आपने मुझसे पेज ये खुलवाया, यहाँ पे कहीं नहीं लिखा हुआ है।
नहीं सर, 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 जब, जब वो
अरे भाई साहब ये कहाँ कहाँ लिखा हुआ है उसने, ये मुझे दिखाइए।
जब वो आत्मन, जब वो, जब वो आत्मन रेफर कर रहा है किस चीज को रेफर?
आत्मन ब्राह्मण को कह रहा है, ब्राह्मण को कह रहा है आत्मन।
अरे
अरे आत्मन कह रहा है, आत्मा नहीं कह रहा है।
अरे सर,
बेवकूफ की तरह बात मत कीजिए। आप जो है ना कुछ भी गपोड़े जा रहे हो। अरे भाई साहब उसने आत्मन इस्तेमाल किया, इक्वल ब्राह्मण कहा, सोल नहीं कहा। सोल इक्वल ब्राह्मण या सोल इक्वल कॉन्शियसनेस भी नहीं कहा उसने। या तो वो लिखता कि आत्मन इक्वल कॉन्शियसनेस, क्यों नहीं लिखा उसने? क्यों नहीं लिखा? आप इस तरह से बेवकूफी भरी बातें मत कीजिए, ठीक है ना? अगर आपको इंग्लिश नहीं आती है तो जाकर ठीक से कहीं कोचिंग ले लीजिए, पढ़ लीजिए, अर्थ समझ लीजिए। और अगर आप ये सोचते हो कि कुछ भी लाके आप दिखा दोगे, कुछ भी गपोड़ दोगे, कभी कॉन्शियसनेस को आत्मा को बेवकूफ समझे हो क्या? अभी दुनिया वैसे नहीं चल रही है। उस समय से आप जो है आत्मा का करते करते कॉन्शियसनेस की उस समय से दिखा रहे हो, बार बार आत्मा बोल रहे हो। भाई आप बोल रहे हो कि आप जो है शादी आपकी हुई है, बार बार सलमान खान सुहागरात मना रहा है, सलमान खान सुहागरात मना रहा है, इसीलिए आप भी सुहागरात मना रहे हो। तो कैसी उस समय से बात कर रहे हो?
नहीं सर, सर स्कॉलर
नहीं यही कर रहे हो इस समय से। अरे भाई साहब आपके ऋषि मुनि क्या यहाँ पे झक मारते थे क्या? सब काम बौद्ध ही करके गए हैं, शिलालेख भी वही लिखा के गए हैं, त्रिपिटक भी वही लिख के गए हैं, आपका भी वही सब लिख के जाते थे क्या? आपके क्या करते थे बैठ के? लिखना पढ़ना नहीं आता था क्या? उनकी भी बातें वही लिख के जाते थे। बेवकूफ जैसी बात कर रहे हैं। जो भी इस बंदे से सबूत मांगे तो ये क्या बोलेगा, कभी बाबा साहब का नाम लेगा, कभी बौद्धों का नाम लेगा, कभी त्रिपिटक। इनसे इनकी गाड़ी आगे ना जानी है ना पीछे जानी है। ब्राह्मण धर्म का डिफेंड करने आए हैं और इनके अपने अपना कोई सबूत नहीं है। जी राजवीर शाह जी, कैसे हैं आप?
मैं अच्छा हूँ सर, आप कैसे हैं?
बढ़िया।
हाँ सर, मैं एक्चुअली ये जो आए थे अभी इन्हीं से बात इस बारे में करना चाह रहा था।
और
ये जो रेफरेंस दिखा रहे थे ना ये Schrödinger का, तो उन्होंने वो क्रिश्चियनिटी में जो सेल्फ और गॉड के बीच में एक डिस्टिंक्शन किया गया है क्लियरली, उसके अपोजिट में किस प्रकार से ऐसे कुछ बिलीफ सिस्टम भी हैं जिसमें इनमें फर्क नहीं किया गया है, वो केवल उस चीज को वो पिन पॉइंट कर रहे थे।
हम्म, हम्म।
वो कहीं भी ऑब्जेक्टिवली आत्मा का प्रूफ नहीं दे रहे थे Schrödinger.
हम्म।
अगर उन्होंने ऑब्जेक्टिवली मतलब साइंटिफिकली किसी ऐसे परमानेंट सेल्फ के बारे में Schrödinger ने कहीं कहा होता तो ये उस चीज का रेफरेंस लाते। ये जो है ये बताएं, ये अगर स्क्रीन में है तो ये बताएं। वो तो केवल इस एक फिलोसॉफिकली इस चीज को डिस्कस कर रहे हैं कि जैसे क्रिश्चियन जो बिलीफ सिस्टम है जिसके अंदर एक होली ट्रिनिटी बताई जाती है जिसमें मैन और गॉड एक अलग अलग उसमें डिमार्केट किए गए हैं, उसके कॉन्ट्रास्ट में किस तरह से इसमें इन दोनों की कंटिन्यूटी बनाई गई है, जो आत्मा सेल्फ और जो ब्रह्मन जिसको मतलब अ, ये लोग गॉड कहते हैं, लेकिन इनके जो मीनिंग में एक जो एक एक जो ग्रांड एक जो स्कीम है पूरे इस अ, पूरे एक्जिस्टेंस की, तो उन्होंने कहीं ऑब्जेक्टिवली प्रूव नहीं किया है ना। अ, तो इसके बारे में बताएँ आप। अगर ऑब्जेक्टिवली कहीं प्रूव किया है तो डायरेक्टली वो स्टडी आप Schrödinger की दिखा दें। अ, स- मेरी हाँ।
हाँ जी, रोहन सक्सेना रोहन सक्सेना बताएँ भाई। मैं इनसे यही चीज़ पूछता रहा कि भाई कहीं पे भी लिखा है कि कॉन्शसनेस इक्वल आत्मा? नहीं बता पाए ये।
सर सर
जो दिखाया अच्छा इन आपने सवाल सुना कि नहीं सुना? इन्होंने कुछ पूछा है राज बिरसा जी ने?
<laughs> सर इस, इसलिए बोलते हैं थोड़ा ट्रेनिंग होना चाहिए सर।
मैं पूछ मैं पूछ रहा हूँ रोहन सक्सेना आपने सवाल सुना कि नहीं सुना राज बिरसा जी का?
थोड़ा हाँ सुन रहा है राज मिश्रा जी हेलो
हाँ, तो उसका उसका जवाब है उसका जवाब है कि नहीं है आप पे?
मैं वही बोल रहा हूँ ना।
तो दिखाइए दिखाइए कहाँ पे है, बताइए कहाँ पे है? कहाँ पे Schrödinger ने उसका दिखाया है? कहाँ पे जो कंपैरेटिवली वो स्टडी कर रहे हैं, Schrödinger जो बात कर रहे हैं, वो कहाँ पे आप आ, कहाँ पे दिखाया गया है उन्होंने?
हाँ सर।
बताएँ तो ज़रा मुझे।
वही चैप्टर सॉरी पेज नंबर 88 का सेकंड पैरा में क्या बोल रहा है सर Schrödinger ने?
हुँ। क्या क्या हाँ, क्या बोल रहा है?
The idea the idea of plurality
रुकिए, रुक जाइए रुक जाइए, हम दिखाते हैं, अभी दिखा रहा हूँ ना मैं। क्या बोल रहा है अभी पता चल जाएगा यहाँ पे। हाँ, बोलिए तो क्या बोल रहा है?
the idea of plurality is so emphatically opposed by the Upanishad writers. क्या बोल
नहीं 88 में कहाँ 1 मिनट 88 में कहाँ लिखा हुआ है?
सेकंड पैरा सर।
आप समझे नहीं अभी बात को। Soul as an object, soul का कोई एग्जिस्टेंस होता है, इसके बारे में क्या उन्होंने कोई स्टडी करी है, कोई प्रूफ दिया है? ये तो सारे के सारे हाँ।
नहीं सर सर राज
रोहन रोहन सक्सेना थोड़ा रुक जाइए। आप जितनी भी बात कह रहे हैं, हम लोगों को उससे कुछ भी लेना-देना नहीं है। हम लोगों का एकदम स्पष्ट क्लियर स- अ, वो है बात है यहाँ पे। Schrödinger अपना शोध कॉन्शसनेस पर कर रहे हैं, जो भी बातें कर रहे हैं, हमको उससे कुछ डिनाई नहीं है। हम ये जानना चाहते हैं आपसे कि जो आप गाना यहाँ पे गा रहे थे कि भाई Schrödinger ने आत्मा पे शोध किया है, आत्मा की बात की है, तो आप यहाँ बताइए कि क्या कहीं पे भी Schrödinger ने आत्मा के बारे में कहा है या ये भी कहा है कि कॉन्शसनेस ही आत्मा होती है? आत्मन को ब्राह्मण उसने कह दिया, लिख दिया आत्मन इक्वल ब्राह्मण, लेकिन आत्मन इक्वल सोल या कॉ कॉन्शसनेस कहीं पे भी लिखा उसने?
हाँ सर। सर सर
नहीं लिखा है।
सर इसीलिए पढ़िए ना सर इधर ये स्क्रीन पे ही दिखा रहा है।
कहाँ लिखा है? कहाँ लिखा है? मतलब आप ये अरे स्क्रीन पे वो कुछ और बात चल रही है भाई साहब,
हाँ, ये
How does the
आपकी उसकी बात ही नहीं चल रही है।
तो अलग बात है।
how does the how does the I how does the I
अरे अरे भाई साहब, अरे लेना-देना ही नहीं है, दोनों अलग बात है। आप जानते हैं आप क्या करें क- क्या है यहाँ, कहाँ यहाँ कहाँ आत्मा कहीं सोल लिखा हुआ है कि ये सोल की बारी बातें में चल रही है?
क्यों अलग है? क्यों अलग?
कहीं लिखा हुआ है इसमें?
उपनिषद में कॉन्शियसनेस शब्द तो कहीं है नहीं। देखिए सीधी सीधी बात है, जो कॉन्शियसनेस जो
<laughs>
क्या प्रज्ञान
कॉन्सेप्ट है, सुनिए मेरी बात, हम जो है बिठा रहे हैं ना, या मतलब हम केवल बिठाना चाह रहे हैं।
प्रज्ञा
रोहन सक्सेना एक मिनट सुनिए, कॉन्शियसनेस
प्रज्ञानम मने
अरे रुको भाई साहब, रोहन सक्सेना रुक जाओ। अभी उपनिषद 1 मिनट 1 मिनट आप आप खोल के क्यों नहीं उपनिषद दिखा देते?
सर कितना रुक रहा है?
दिखाओ कहाँ कॉन्शसनेस लिखा हुआ है और ये कहाँ लिखा हुआ है कि कॉन्शसनेस ही आत्मा है, दिखा दो ना मुझे। उस समय से मैं माँग रहा हूँ आपसे शुरू से, फिर बाद में प्रज्ञानम, प्रज्ञानम कर रहे हो, क्या प्रज्ञानम होता है?
प्रज्ञानम।
ज्ञ शब्द आप हाँ, अ, क क्या है प्रज्ञानम बताओ तो हमें ज़रा?
अब प्रज्ञानम माने क्या है बताइए? प्र, प्रज्ञा प्रज्ञा माने क्या है?
हुँ।
जब आदमी अनकॉन्शियस रहता है उसको बोलते हैं क्या?
हाँ। अरे वो शब्द अरे भाई साहब आप दिखाओ ना कहाँ पे ये लिखा हुआ है, क्यों नहीं दिखा रहे?
हाँ हाँ एक
कौन से श्लोक में, कौन से उपनिषद ये बात कह रहा है? दिखाओ पहले यहाँ पे ना स्क्रीन पे।
अच्छा अच्छा एक सेकंड।
हुँ, हुँ, दिखाएँ। जब तक आप दिखाओगे नहीं तब तक अ, चेकिंग कैसे होगी? अच्छा कॉन्शसनेस कहाँ लिखा है इसमें?
ये
कहाँ लिखा है कॉन्शसनेस?
ये जो जो शरीर के जो चेतना है वो उसी को आत्मा
कहाँ चेतना कहाँ इसमें चेतना लिखा है?
अरे भैया चेतना कॉन्सेप्ट डिफरेंट है, आप आत्मा
नहीं नहीं जो
अरे इसमें चेतना चेतना लिखा ही नहीं है भाई साहब।
को चेतना से कन्फ्यूज़ मत करिए।
इसमें चेतना शब्द ही नहीं आया है। अरे भाई साहब इसमें लिखा है
आप
तो तो, तो
सर्वहोतद सर्वहोतद ब्रह्मायमात्मा ब्रह्म सोयात्मा
हुँ।
हाँ हाँ जो वही है सर जो नहीं नहीं जो नहीं नहीं जो जो वही जो वही आत्मा है वही ब्रह्मा है बोल रहा है ना।
चतुष्पातम। इसमें आत्मा शब्द आया है, चेतना कॉन्शसनेस नहीं आया है।
ब्रह्मा ही ब्रह्मा है ना वो वही ब्रह्मा को
अ अ, ब्रह्मा अरे!
हाँ, तो कॉन्शसनेस से कॉन्शियस में ऐसा नहीं है ना, तो आपकी आत्मा का कॉन्सेप्ट जो है वो कॉन्शसनेस
<laughs>
वेट अ सेकंड
से पैरेलल नहीं है ना, बिल्कुल नहीं है।
भाई भाई
कॉन्शसनेस में तो कहीं पर भी इस तरह की बात नहीं है।
कॉन्शियस नहीं नहीं
अच्छा कॉन्शसनेस ब्रह्मा थोड़े होती है।
कॉन्शसनेस
कॉन्शसनेस ब्रह्मा थोड़े होती है, हैं?
नहीं मैं वहां पे नहीं नहीं
और परमात्मा थोड़े होती है।
भाई
अरे भाई आत्मा आत आत्मा परमात्मा वो एक बोल रहा है।
आत्मा
आपका अ, अच्छा हाँ, हाँ, वही बात है वही बात है तो कॉन्शसनेस वो नहीं होता है।
हाँ वही बात है हाँ वही बात है। हाँ। जब आत्मा परमात्मा होता है
कॉन्शसनेस ये नहीं होता है। अरे भाई साहब कॉन्शसनेस नहीं होता है आत्मा परमात्मा।
फिर फिर क्या होता है फिर क्या होता है फिर क्या बोल रहा है वहां पे?
अम, अ, अच्छा, अच्छा
हाँ,
आत्मा को
कॉन्शसनेस 1 मिनट 1 मिनट 1 मिनट 1 मिनट कॉन्शसनेस क्या होता है मैं दिखाता हूँ अभी, अभी दिखाता हूँ।
अब ये
हाँ दिखाइए।
कॉन्शसनेस क्या होता है? आत्मा परमात्मा नहीं होता है भाई साहब। इतना आप ज्ञानी नहीं हो कि आप ही जानते हो कि कॉन्शसनेस जो है आत्मा परमात्मा होता है। थोड़ा अभी दिखा देता हूँ मैं, फिर से दिखाता हूँ। आपको वैसे तो दिखा चुका हूँ एक बार, पढ़ो तो ये क्या लिखा हुआ है कॉन्शसनेस का मतलब? कहीं आत्मा परमात्मा लिखा हो तो बता दो आप मुझे। पढ़ लो, सामने पढ़ लो ना कॉन्शसनेस लिखा हुआ है यहाँ पे।
हाँ हाँ मैं वही
कहीं कहीं लिखा हुआ है कि आत्मा परमात्मा है ये?
तो क्या लिखा है the
नहीं नहीं
किसी दुनि
state of being able to see, hear, feel etcetera यानी कि ये परसेप्शन के जो हमारे जो बॉडी के जो प्रोसेसेज़ हैं, जो शरीर जो आप जो एक एक चेतना जिसको होती है, वो चेतना ज़्यादा मतलब क्लोज़ अ, मतलब जो है वर्ड है इसके। आत्मा जो आपका जो डिस्क्रिप्शन है, एक परमानेंट सेल्फ का, ऐसा तो कहीं नहीं है और आपका ब्रह्मा से जो आपने लिंक कर दिया वो तो बिल्कुल नहीं है इसमें कहीं। प्रॉब्लम ये है आप ज़बरदस्ती इसको लिंक करने में लगे हुए हो कि नहीं, नहीं ये हमारा वही है।
नहीं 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 सिर्फ आत्मा आत्मा नहीं सुन लीजिए आत्मा और ब्रह्मा का रिलेशन सिर्फ और सिर्फ उपनिषदों ने करते हैं और ये कौन
अ अ अच्छा, अच्छा। अच्छा, परमात्मा क्या होता है? 1 मिनट परमात्मा क्या होता है?
हाँ वही है जो आत्मा इंडिविजुअल सेल्फ आत्मा
क्या है क्या है? नहीं, आत्मा ही परमात्मा है क्या?
जरूर, और क्या। हाँ,
इनकी थोड़ी-सी थोड़ी-सी इनकी हम कहानी इनकी ले लेते हैं। कृष्ण आत्मा है कि परमात्मा है? कृष्ण जो है वो आत्मा है कि परमात्मा है?
जो आत्मा का रिफ्लेक्शन होता है इंसान में,
हुँ। मैं पूछ रहा हूँ, कृष्ण जो है आत्मा है कि परमात्मा है?
आत्मा ही है परमात्मा, और इसमें कोई, हाँ, इस,
अच्छा, अच्छा, अच्छा। मैं मैं पूछ रहा हूँ उसका आप जवाब क्यों नहीं दे रहे हैं? कृष्ण जो है, जो गीता में आत्मा की लंबी-चौड़ी व्याख्या करता है, वो कृष्ण परमात्मा है कि आत्मा है?
हाँ,
पहले ये बताओ।
आत, आत्मा इक्वल टू परमात्मा होगा तो फिर कि उसमें डिफरेंस क्या आता है? डिफरेंस
तो दो शब्द
अरे!
कुछ आता ही नहीं।
क्यों है? शब्द दो क्यों है?
अरे भाई साहब! <chuckles> अच्छा
दो शब्द,
शब्द ही दो क्यों है?
एक एक ए- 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 एक और सवाल बनता है, राजवीर जी इनसे एक और सवाल हम लोग लेते हैं।
दो, दो, दो शब्द क्यों है? आप
भाई दो शब्द का मतलब डिफरेंट आइडियाज़ को कन्वे कर रहे हैं, सीधी-सीधी बात है।
वही, वही है। What are, what are those two different ideas? Schrodinger वही बता रहा है।
अ, अच- अरे Schrödinger Schrödinger कुछ और
द
कंपेयर कर रहे हैं।
बात कर रहा है, Schrödinger ये बात नहीं कर रहा है।
नहीं, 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 नहीं,
वो नहीं, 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 वो
ए- अरे
Schrödinger
कहीं आ,
रोहन सक्सेना, आपका उपनिषद जो है ना, वेद का वेद से पहले पुराना है कि नया है? पहले ये बताओ। वेद से नया है कि पुराना है?
कौन सा उपनिषद?
हाँ, उपनिषद।
वेद संस्कृति के एंड में आता है, वैदिक एरा के एंड में आता है उपनिषदिक कल्चर।
हुँ। अच्छा, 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 पुराना पुराना दोनों में से कौन है?
नहीं, नहीं,
दोनों में से पुराना कौन-सा है?
वेदास ही पुराना है।
अच्छा, वेदा पुराना है। वेदा में आत्मा परमात्मा एक कहा गया है?
आ, अम, अ, कौन सा, अम, इसमें क्या गया है मुझे पता नहीं है। रि-, अ, उपनिषद में,
मैं मैं पूछ रहा हूँ मैं पूछ रहा हूँ कि वेद में आत्मा परमात्मा को एक ही माना गया है?
उपनिषद में माना गया है।
अरे उपनिषद बाद में आया है ना, आप तो खुद ही कह रहे हो कि उपनिषद आपका बाद में आया है।
हाँ, हाँ,
मैं कह रहा हूँ कि आपके जो शुरू के ऋषि-मुनि थे, उनको ये बात नहीं पता थी।
हाँ,
उपनिषद आते ही तुरंत पता चल गया कि अब आत्मा परमात्मा एक ही है। हैं जी भाई साहब?
हाँ, सही बात है, हाँ, सही बात है।
अच्छा, सही बात है। अच्छा, मतलब वेद जो लिखा है, जो बंदा वेद लिखा है, वो सब बेवकूफ थे?
हाँ,
उनको नहीं ज्ञान था?
नहीं, क्यों बेवकूफ होता है? क्यों बेवकूफ होता है?
अरे तो बेवकूफ होगा ना, उसको जब उ- उसको जब नहीं पता है उसको जब नहीं पता है कि आत्मा परमात्मा वो डि- डिफरेंट बता रहा है, वेद जो है आत्मा परमात्मा डिफरेंट बता रहा है, उपनिषद में एक बता रहा है।
नहीं, नहीं, बेवकूफ क्यों? हाँ, इसीलिए, इसीलिए होता है। सुन लीजिए, आप सुन लीजिए, सुन लीजिए, सुन लीजिए, हाँ, सुन लीजिए, इसीलिए, इसीलिए बोलता है इतना
हैं जी भाई साहब? हाँ, क्या क्या सुने? गीता में फिर से गीता में फिर से 2 हो जाता है। कृष्ण जो है अब आत्मा नहीं है, अब परमात्मा हो गया, बोल रहा है वर्ण व्यवस्था मैं बनाता हूँ। अरे भाई साहब, कृष्ण जो है आत्मा ही अगर परमात्मा है, तो क्या आत्मा वर्ण व्यवस्था बनाता है और खुद ही डिफरेंट डिफरेंट वर्ण में घुस के जन्म लेता है क्या? और पाप भोगता है क्या? पाप योनि से जन्म लेता है क्या वो? जब वो खुद ही ए- एक मिनट जब ब- भाई आत्मा खुद ही वर्ण बना देगा?
या कौन है पाप यो पाप माने नहीं, नहीं,
कृष्ण अगर आत्मा है और डिफरेंट वर्ण बना के डिफरेंट वर्ण में जन्म लेगा और शरीर को वो पाप कुहाएगा।
मैं बता रहा हूँ ना, मैं बता रहा हूँ ना, मैं एक्सप्लेन कर रहा एक्सप्लेन कर रहा हूँ।
हाँ, करें एक हाँ, हाँ, करें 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 एक्सप्लेन।
हाँ। ये आत्मा ही एवरीथिंग मैनिफेस्टेशन जो हो रहा है, ये आत्मा का ही मैनिफेस्टेशन हो रहा है।
हुँ, हुँ।
जो आप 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 की मेंटल स्टेट क्या होता है उसके हिसाब से आपका कर्म हो जाता है।
हुँ। हुँ।
फॉर एग्जांपल और क्या?
कर्म हो जाता है? कर्म हो जाता है?
और क्या?
आत्मा पहले जन्म लेता है।
पता नहीं क्या घाल-मेल समझा रहा है ये कुछ भी।
<chuckles> आत्म आत्मा पहले अच्छा क्या लेता है?
आत्मा जन्म नहीं लेता है। आत्मा जन्म आत्मा हमेशा आत्मा हमेशा रहते हैं।
अच्छा जन्म नहीं लेता है। हाँ, क्या लेता है?
Bodies are
कहाँ कहाँ रहता है कहाँ रहता है?
this whole universe, the whole existence.
अच्छा, आत्मा ऐसे ही रहता है अ, आत्मा ऐसे रहता है, शरीर में फिर क्या रहता है?
शरीर आते हैं, डिसॉल्व हो जाता है। फॉर एग्जांपल मिरर का एग्जांपल ले लिया ना।
नहीं, नहीं, सर अच्छा म- स- अ, शरीर में आत्मा नहीं रहता?
हाँ। आत्मा का रिफ्लेक्शन हो जाता है, बस।
अरे मैं पूछ रहा हूँ शरीर में आत्मा रहता है कि नहीं रहता है?
उसका रिफ्लेक्शन हो जाता है। मिरर में जैसा आपका इमेज दिखता है
अरे भाई क्या
अरे यार रिफ्लेक्शन,
वैसा।
ये क्या?
रिफ्रैक्शन कहाँ से इसमें ले आ रहे हो भैया?
<laughs>
वो फिर वो नई कहानी शुरू हो जाएगी कि रिफ्लेक्शन क्या होता है।
<laughs>
आप जो है सुनिए ऑब्जेक्टिवली बात की, आप साइंटिस्ट का हवाला दिए हैं, साइंटिफिक टर्मिनोलॉजी यूज़ करने की कोशिश करी है, तो आप स्ट्रिक्टली साइंटिफिक टर्म्स में बात कीजिए। क्या बायोलॉजी में किसी आत- तो क्या बायोलॉजी में तो क्या बायोलॉजी में किसी आत्मा का रिकॉग्निशन है?
ज़रूर कर रहा हूँ, वही कर रहा
जो अभी तक की एकेडमिक जो एकेडमिया में पढ़ाया जाता है, क्या चीज़ है ये?
राजविरसा जी, एक चीज़ और ध्यान दीजिएगा, इन्होंने Schrödinger को उठाया ये दिखाने के लिए ताकि साइंटिफिक रूप से कुछ दिखा सकें और जब इनसे प्रूफ की बात आ रही है तो कितना अनसाइंटिफिक वे से कुछ भी बके जा रहे हैं।
हाँ सर। हाँ।
क्यों
यही ना ये
किसी चीज़ का कहीं भी किसी चीज़ का कहीं पे भी जोड़ दे रहे हैं, जबकि साइंस की बात कर रहे हो, साइंटिफिक हवाला दे रहे हो, तो बिल्कुल साइंटिफिक वे में आपको बात करनी चाहिए।
अनसाइंटिफिक हो जाएँगे? नहीं।
हर आपकी बात जो है साइंटिफिक प्रमाण के अनुसार होनी चाहिए, तो वहाँ पे ये बिल्कुल भाग रहे हैं।
नहीं, नहीं।
भई आप देखें नहीं आप भाग
नहीं, क्यों भागेंगे? क्यों
आप कहानी बनाने की कोशिश कर रहे हो ना, प्रॉब्लम ये है।
भाग ही रहे हो। आप आप कहानी ही बना रहे हो। हाँ, आप
यहाँ बैठ कर के बिल्कुल इम्प्रोवाइज़ कर रहे हो आप, कि अच्छा ये नहीं है तो इसको
हुँ।
इम्प्रोवाइज़ करेंगे?
अ, बिल्कुल वही है तो आप बता दो फिर जो है आत्मा जो है आपकी चीज़ क्या है ये?
रु-
क्या चीज़ है, कहाँ पाई जाती है?
अब
किस कैटेगरी में इसको रखेंगे? अभी जो ये जो नोन टर्मिनोलॉजी है हमारे पास साइंटिफिक उसमें किस उसमें आप रखिएगा? क्या बताएँगे बताइए?
<chuckles>
एक आपने एक ना बहुत बड़ा एक्ज़ैजरेशन कर दिया ना खाली एक्ज़ैजरेशन की सब कुछ है, जैसे वो गॉड के बारे में फेंकी जाती है ना कि ये सब जो बड़े से बड़ा the greatest, strongest, omni this, omni that वो करके, वही चीज़ आपने इसके साथ कर दी।
हाँ, वहाँ Schrödinger
कोई ऑब्जेक्टिव प्रूफ तो कहीं है नहीं इसका।
इनको प्रूफ से, साइंटिफिक एविडेंस से भी कोई मतलब नहीं है। बस किसी किताब में कहीं लिख दिया गया है, बस उसको मान लो तुम लोग।
हुँ।
ये उस
ऐसे नेम ड्रॉपिंग करके
नहीं।
समय से यही कर रहे हैं।
आपने हुँ।
नहीं दिखाएँगे तो मैं दिखा दूँगा फिर, मैं बोल रहा हूँ।
जब
अगर आप नहीं दिखाएँगे तो फिर मुझे दिखाना पड़ जाएगा।
हाँ, दिखाइए ना, जब प्र प्रज्ञानम के हाँ, दिखाइए।
मैं दिखाऊँ? अच्छा 1 मिनट बस बस रुक जाइए। अब मैं दिखाता हूँ आपको, आप रुक जाइए।
नहीं, ये इतना खींच रहे हैं, उपनिषद तक ले जा रहे हैं, आपके गीता में भी तो डिस्क्रिप्शन है ना आत्मा का, तो आप उससे एग्री करते हो कि नहीं करते हो?
हाँ, वो बोल रहा है ना आत्मा बोल रहा है कि मैं जो है 4 वर्ण बनाया हूँ और चारों वर्ण में वो जन्म भी ले रहा है, बताइए।
एक ही आत्मा जो है कृष्ण बन के जन्म लेता है, फिर 4 वर्ण फिर जना बनाने की क्या ज़रूरत थी? जब आत्मा एक है तो इतने सारे वर्ण अलग-अलग बनाने की क्या ज़रूरत उसको महसूस हो गई? ये तो सबसे बड़ा सवाल है।
हम्म।
उसको तो फिर एक ही उसमें रहना चाहिए था भाई, हैं?
हाँ। हाँ, जब ये जब आप दुनिया को देखते हैं, इसमें आप नहीं देखते हैं क्या?
हुँ, क्या देखते हैं?
तो कोई इंसान है, कोई कोई इंसान है, कोई प्राणी है, कोई पक्षी है अ, तो
क्या क्या देखते हैं? हुँ। हुँ, हाँ।
हाँ देखते हैं, इसका डिस्क्रिप्शन तो हमको जो है डार्विनिज्म से मिल जाता है ना सारा, कि ये वेरिएशन क्यों है इस तरह का।
अलग-अलग नहीं, नहीं, या डा नहीं, नहीं, डार्विनिज़्म के बारे में, इवोल्यूशन के बारे में हम नहीं बात कर रहा है।
हुँ।
मैं सिर्फ़ ये नेचर
नहीं कर रहा है तो ये बात कीजिए, उपनिषद की बात कीजिए ना। देखिए उपनिषद का खोल दिया मैंने। आपने जिस 1.2 दिखाया ना, 2 श्लोक कहा, मैंने खोल दिया। देखिए यहाँ क्या लिखा हुआ है, सर्वहोतदम ब्रह्म यात्मा ब्रह्म सोयात्मा चतुष्पातम। अब यहाँ पे कहीं भी अगर आपको कॉन्शियसनेस वर्ड या फिर कहीं भी आपको अ, चेतना वर्ड यहाँ पे लिखा हो तो बता दीजिए। इस सब का यहाँ पे अनुवाद भी किया गया है। देखिए यहाँ पे ब्रह्म का ब्रह्म लिखा गया है, अयम का यह लिखा गया है, आत्मा को परमात्मा यहाँ लिखा गया है। आत्मा को यहाँ पे कहीं नहीं लिखा गया है कि ये कॉन्शियसनेस है या चेतना है। भई परमात्मा, अगर कॉन्शियसनेस परमात्मा है, आप कह रहे थे कॉन्शियसनेस परमात्मा, तो हर इंसान के अंदर परमात्मा होना चाहिए फिर तो। और मरने के साथ परमात्मा भी खत्म हो जाएगा।
वही
अब मेरी परमात्मा है जो नास्तिक की परमात्मा है अरे अरे भाई साहब नास्तिक की परमात्मा कैसे बदल जाएगी?
नहीं, मैं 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 ऑलरेडी
जब वो आत्मा होगा एक नास्तिक है, मैं नास्तिक हूँ, मान लीजिए मैं नास्तिक हूँ, मेरे अंदर आपका सो कॉल्ड आत्मा है या परमात्मा है, तो फिर वो अलग क्यों सोच रहा है?
नहीं सर, सुनिए इसीलिए नहीं, नहीं।
अरे जब वही आत्मा है, वही परमात्मा है, तो उसकी सोच तो सबसे अच्छी होनी चाहिए। मेरी सोच तो बिल्कुल अ, जो आप चाहते हैं, आपके धर्म बुक चाहते हैं, वैसी होनी चाहिए थी, क्योंकि मेरे अंदर आत्मा ही है, परमात्मा भी है।
एग्जैक्टली। उसकी एजेंसी गायब है ना। आप समझ रहे हैं रोहन सक्सेना ये
हाँ, हाँ।
नहीं सर, सुन लीजिए ना, मैं एक्सप्लेनेशन मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ, आपको सुन लीजिए।
बात, आपका जो बताइए बताइए।
हाँ, सुन लीजिए।
अब कुछ बचा है क्या अभी? अभी कुछ बचा है क्या रोहन एक्सप्लेन एक्सप्लेन करने के लिए?
और क्या? और क्या और क्या?
क्या बच गया? अब क्या बच गया?
मैं बत हाँ, सब बच गया है। आपको आपको पहले
अ, तो बताओ आप आप ये बताओ अच्छा ये बताओ मुझे, मेरे अंदर आत्मा है कि परमात्मा है या दोनों है?
आ, जो आपके अंदर आत्मा है, मेरे अंदर आत्मा है, ये यूनिसन ऑफ ऑल दिस आत्मा ही परमात्मा है एंड उपनिषद्स आर एक्सप्लेन हाँ, उपनिषद
अ अच्छा, अच्छा, अच्छा ठीक है। अ, अच्छा ठीक है, आत्मा ही परमा त अच्छा आत्मा परमात्मा दुनिया में कितने हैं? परमात्मा कितना है दुनिया में? दुनिया भर में कितने परमात्मा हैं?
वही वही स्क्रोडिंग वही Schrödinger ने बता रहा है।
कितने परमात्मा हैं? अरे Schrödinger छोड़ दो ना, वो तो 20वीं सदी का है, उसको क्यों बार-बार घसीट रहे हो? आपका उपनिषद कह रहे हो ना कि वो पुराना है। आप उपनिषद को कह रहे हो पुराना ना, Schrödinger तो 20वीं 21वीं सदी का है, वो तो बेचारे को पता भी नहीं होगा।
हाँ। नहीं, उपनि वही वही हाँ, वही वो Schrödinger ने वो
आप बताओ ना अपने से। अरे आप क्यों बार-बार ओहो!
अरे भाई साहब मैं पूछ रहा हूँ कितने परमात्मा होते हैं दुनिया में? मेरे अंदर परमात्मा <laughs> बिरसा जी फँस गए यहाँ पे ये।
एक ही परमात्मा है, एक ही।
ये हाँ।
क्यों
<laughs> ये बुरी तरह से फँस गए यहाँ पे।
क्यों फंसने का?
<laughs> भाई परमात्मा जब मेरे अंदर है, आपके भी अंदर है, बिरसा जी के भी अंदर है, यहाँ जितने सब्सक्राइबर हैं सबके अंदर परमात्मा है, तो परमात्मा तो बहुत सारे हो गए। जब आत्मा इतने डिफरेंट है, आत्मा ही परमात्मा है तो बहुत सारे हो गए ना। चलिए चलिए आप बहुत बहुत समय दिया आपको मैं, बहुत समय दे दिया, इतना समय नहीं होता है भाई साहब। जहाँ फँस जाएँ वहाँ पे आप एक्सेप्ट करें या ना करें, ये आप कितना खींचा जाए आप।
ये ज़बरदस्ती जो साइंटिफिक टर्मिनोलॉजी आती है, जो वेस्टर्न लोग रिसर्च करते हैं, उसमें बिठाते हैं अपना टर्म्स कि नहीं देखो ये हमारा वो है, ये हमारा वो है।
हुँ।
ये चीज़ इनकी मतलब ये ठीक नहीं है।